नमस्ते बुजरात के मुख्य मंत्री स्री बुपेंद्र भाई पटेल केंद्रिय मंत्री परिशत के मेरे सहियोगी स्री अश्वीनी वैशनव जी स्री राजीव चंदरश्यकर जी अलग-अलग राज्यों से जुड़े सभी प्रतिनी थी डिजितन इंडिया के सभी लाभार थी स्टार्ट अप्स और इंडिस्ट्री से जुड़े सभी साथी एक्सपर्ट्स, अकेडिमिशियन्स, रिसर्चर्स, देवी और सजनों आज का एक आरकम कितना क्रांतिकारी है इसका उधारन भारत ने डिजिटल इंडिया अभ्यान के तौर पर पूरे विश्व के सामने रखा है मुझे खुशी है कि आठ वर्स पहले शुरू हुआ यह अभ्यान बदलते हुए समय के साथ खुद को विस्तार दे रहा है हर साल डिजिटल इंडिया अभ्यान में नए आयाम जुड़े हैं नए टेक्नलोजी का समावेश हुआ है आज के इस कारकेम में जो नए प्लेटफोर्म नए प्रोग्राम लॉंच हुए है वो इसी स्रिंखला को आगे बढ़ा रहे है अभी आपने छोटी छोटी वीडियो में देखा माई स्कीम हो भाषणी भाषादान हो डिजिटल इंडिया जेनेसीज हो चिप्स तु स्टार्टप प्रोग्रेम हो यह बागी सारे प्रोड़क्स यह सारे इज अफ लिविग और इज अफ दूइंग बिजिनेस को मजबूती देने वाले हैं विशेश तोर पर इनका बड़ा लाब भारत के स्टार्टप इको सिस्टिम को होगा साथियों समय के साथ जो देश आधुनिक टेक्नोलोजी को नहीं अपनाता समय उसे पीछे छोड़कर आगे निकल जाता है और वो महीं का महीं रह जाता है तीसरी आउद्योगी क्रांति के समय भारत इसका भुक्त भोगी रहा है लेकिन आज हम ये गर्व से कह सकते हैं कि भारत चौथी आउद्योगी क्रांति इंडिस्ट्री 4.0 आज भारत गर्व से कह सकता है कि हिंदुस्तान दुनिया को दिशा दे रहा है और मुझे इस बात की दोहरी खुशी है कि गुजरात ने इसमें भी एक तरह से पथ प्रदर्शक की भूमी का निभाई है थोड़ देर पहले यहां डिजिटल गवर्नेंस को लेकर गुजरात के बीते दे दर्शक के अनुभवों को दिखाया गया है गुजरात देश का पहला राज्य था जहां गुजरात स्टेट डेटा सेंटर जी एस डीसी गुजरास स्टेट वाइड एरिया नेटवर्क जी स्वान इग्राम सेंटर्स और एटी विटी जनसेवा केंद्र जैसे फीलस खड़े किये गए सुरत बाडोली नी पासे आपने जा सुभाज बाबु कॉंग्रेस ना अध्यक्ष बने आदा त्या सुभाज बाबुनी याद मा एक कारकम करें तो अन्डे इग्राम विश्व ग्राम नू लॉंचिंग करुई तो ये वक्त ते गुजरात के अनुभवों ने 2014 के बाद राष्ट्रिय स्तर पर टेक्नोलोजी को गवर्नेंस का व्यापक हिस्सा बनाने में बहुत मदद की है धन्यवाद गुजरात यही अनुभव डिजिटल इंडिया मिशन का आधार बने हैं आज जब हम पीछे मुड़कर देखते हैं तो आपको महसूस होता है कि इन साथ आठ सालों में डिजिटल इंडिया ने हमारा जीवन कितना आसान बना दिया है 21 सदी में जिनका जन्म हुआ है जो हमारी युवा पीड़ी हैं जिसका जन्म 21 सद में हुआ है उनके लिए तो आज डिजिटल लाइफ बहुत कुल लगती है कि फैशन स्टेट्मेंट लगता है उनको लेकिन सिर्फ आठ साल पहले की स्थित्यों को व्याद किजिए बर्थ सर्टिफिकेर लेने के लाइन बिल जमा करना है तो लाइन राशन के लिए लाइन एड्मिशन के लिए लाइन रिजल्ट और सर्टिफिकेट के लिए भी लाइन बैंकों में लाइन इतनी सारी लाइनों का समाधान भारप ने ऑनलाइन होकर करक दिया आज जन्म प्रमाण पत्र से लेकर सीनियर सिटीजन वरिष्ट नागरी की पहचान देने वाले जीवन प्रमाण पत्र तक सरकार की अधिकतर सेमाई डिजिटल है वरिना पहले सीनियर सिटीजन को खास करके पैंशनर को जाकर के कहना पड़ता था कि मैं जिनना हूँ जिन कामों के लिए कभी कई कई दिल लग जाते थे वो आज कुछ पलों में हो जाते हैं कि सात्यों आज डिजिटल गवर्नेंस का एक बहत्रीन इंफ्रास्रक्टर भारत वे हैं जंधन मोबाइल और आधार जेम जे-ए-ए-म यह इसकी जो त्री शक्तिकार देश के गरीब और मिडल क्लास को सबसे अधिक लाब हुआ है इससे जो सुविधा मिली है और जो पारदर सिद आई है उससे देश के करोडों परिवारों का पैसा बच रहा है आठ साल पहले इंटरनेट डेटा के लिए जितना पैसा खर्च करना पड़ता था उससे कई गुना कम याने एक प्रकारते नगण्या उस कीमत में आज उससे भी बहतर डेटा सुविधा मिल रही है पहले बिल भरने के लिए कहीं एप्लिकेशन देने के लिए रिजर्वेशन के लिए बैंक से जुड़े काम हो ऐसी हर सेवा के लिए दप्तरों के चक्कर लगाने पड़ते थे रेलवे का आरक्षन करवाना और गाओं में रहता हो तो बेचारा है पुरा दीन खपा करके शहर में आता था सो डेड़ सो रिप्या बसका किराय खर्चा करता था और फिर लाइन में लगता था रेलवे आरक्षन के लिए आज वो कॉमन सर्विस सेंटर पर जाता है और वहीं से उसको यह वेरी कॉमन सर्विस सेंटर वाली पहुत दिखती है और वहीं से उसका काम हो जाता है गाउं में हो जाता है और गाउंवालों को भी पता है यहां यह ववता है इसमें भी कीराय भाड़े आना जाना दिन लगाना सभी खर्चों में कट होती आई है गरीब महनत मद्दूरी करने वालों के लिए तो ये बचत और भी बड़ी है क्योंकि उनका पूरा दिन बच जाता है और कभी-कभी हम सुनते थे नहीं time is money सुनने और कहने में तो अच्छा लगता है लेकिन जब उसका अनभव सुनते हैं तो दिल को छू जाता है मैं अभी काशी गया था तो काशी में रात को दिन में तो इज़र उतर जाता हूं तो ट्राफिक और लोगों को परिशानी तो फिर मैं रात को एक डेड़ बजे रेलवे प्रेटफॉर्म पर चला गया देखने के लिए भी कहां क्या हाल है क्यों वहां के MP हूं तो काम तो करना तो मैं बहुत पैसेंजरों से बात कर रहा था स्टेशन महस्तर से बात कर रहा था कि मेरा सर्प्राइज विजिट था कोई बता के तो गया नहीं था तो मैंना का भाई यह जो बंदे भारत ट्रेन चल रही है क्या अनुभाव है और अक्यूपंस कैसे रहते अरे बोले साहब इतनी उसकी मांग है कि हमें कम पढ़ रहे हैं अधि तो थोड़ी ट्रेशन महेंगी यह इसकी ट्रगट जादा लगती है इसमें लोग क्यों जाते हैं कि बोले साहब इसमें मदूर लोग सबसे ज़्यादा कीसे मेरे लिए सर्प्राइज था बोले वह दो कारण बताते एक बोले बंदे भारत ट्रेन में स्पेस इतनी है क ये सामार उठा के लेके जाते हैं तो रखने की जगह मिल जाती है गरीब का अपना एक हिसाब है और दूसरा समय जाने में 6-8 गंटे बढ़ जाता है तो बहां तुरंट काम पे लग जाता हूं तो 6-8 गंटे में जो कमाई होती है टीकिर तो उससे भी कम में लग जाती है टाइम इज मनी कैसे गरीब हिसाब लगाता है बहुत पड़ी लिखे लोगों के इसकी समझ बहुत कम होती है साथ्यों इस संजीवनी जैसी टैली कंसल्टेशन के जियो सेवा सुरू हुई है मोबाइल फोन से बड़े-बड़े अस्पताल बड़े-बड़े डॉक्टरों के साथ प्राइमरी सारी चीजे पूरी हो जाती है मैं और इसके माध्यum से अब तक तीन करोर से अधिक लोगों ने अपने घर में बैठे ही अपने मोबाइल से अच्छे से अच्छे ईस्पताल में अच्छे से अच्छे से डॉक्टर से कंसल्ट किया है अगर उनको डॉक्टर के पास जाना पड़ता तो आप कल्पना कर सकते हैं कितनी कठिनाईया होती कितना खर्चा होता यह सारी चीजें डिजिटल इंडिया सेवा के कारण जरूरत नहीं पड़ी साथियों सबसे बड़ी बात जो पारदर्सीता इससे आई है उसने गरीब और मद्यप्र को अनेक स्तुरों पर चलने वाले ब्रश्टाचार से मुक्ति दी है हमने वो समय देखा है जब बिना गुस दिये कोई भी सुविधा लेना मुश्किल था डिजिटल इंडिया ने सामान्य परिवार का ये पैसा भी बचाया है डिजिटल इंडिया बिचोलियों के नेटवर्क को भी समाप्त कर रहा है और मने तो याद छे एक वार विधान सबाम चर्चा था ये लिए और आज ये चर्चा ने याद करूं तो मने असरे था का आभी बदी बात विधान सबाम थती थी के लाग पत्रकारों जेन शोच्छे अवे ख़ए सोधी कार से बदू विशयवो होतो कि जे बिध्वा पैंशन मले शे तो ये वक्तने मैं कहुँआ का अपड़े काम करो भई पोस्ट्वाभिस मां खाता खोला भी तो आने त्यां येमनों फोटो होए अन अबदी बबस्थ पोस्ट वुट्वाभिस में जाही ने इसे बिध्वा बहन हो ये पम सुसित निक्डे के वीते इब एंक मां जाये पोस्ट ओफिस मं बाशन चामें बाच्चों तो मजाय वेवुफ्द बोल्या चे ना कोई महारत आरस्ते जवुश है तो में बदद करो तो सारू ना करी मदद पड़ आपने गया कर जनता है मदद करी जना पड़ा तोफान शुकर्मा मचावता आता था है एमने बिध्वानी जिंता नोती जा रहे में पोस्ट्रोपिस मा फोटो पहचान आप दी व्यवस्ता हुई करी तैरता डिजीटल नी दुनिया एटली बिधी पहुची नोती तमने आस्ते रहत हसे सेंकड़ो विध्वा एभी मली कि जे दिक्रिणों जनमज नोतो दोन विध्वा थेगी तीन पेंशन जतू दू अब यहां कोना खाताम जतू हो से तमने घबर पढ़ी है से अचले कागा रोड थाए कि ना थाए अब आप दा बुच्वन गर दिये तकलिप तो पढ़ें भाई आज ए टेक्लिनलोजी नो उप्योग करीन है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के माध्यम से बीते आठ साल में तेइस लाग करोड रुपिय से अधीक सीधे लाभारतियों के बैंक खाते में बेजे गए हैं इस टेक्नलोजी की वज़े से देश के दो लाग तेइस हदार करोड रुपिय याना करीब-करीब सबादो लाग करोड रुपिय जो किसी और के हाथ में गलत हाथ में जाते थे वो बच गए हैं दोस्तों साथ योट डिजिटल इंडिया अभ्यान ने जो एक बहुत बड़ा काम किया है वो है शहर और गाओं के बीच की खाई को कम करना हमें याद होगा शहर में तो फिर भी कुछ सुविधा थी गाओं के लोगों के लिए तो हालत और भी मुश्किल भरे थे गाओं और शहर की खाई भरेगी इसकी भी कोई कलपना भी नहीं कर सकता था गाओं में छोटी से छोटी सुविधा के लिए भी आपको ब्लॉक तैसिला जिला हेड़क्वाटर के दफ्तरों के चकल लगाने पड़ते थे ऐसी सारी मुश्किलों को भी डिजिटल इंडिया अभ्यान ने आसान गाओं में सेंकडो सरकारी सेवाएं डिजिटली देने के लिए पिछले आठ वर्ष में चार लाख से अधिक नए कौमन सभी सेंटर जोड़े जा चुके हैं आज गाओं के लोग इन केंद्रों से डिजिटली इंडिया का लाब ले रहे हैं मैं पिछले दिनों त्यां दाहोद आवे तो तो दाहोद मां बदा मारा आदिव ऐसी भाई बेनों मड़वां थे गुए तो यह मैं एक दिव्यां कपल अतूं तीस बत्रिस वसनी उम्मारास है एने मुद्राय उजिनामादी पैसाली जा कॉम्पूटर नू थोड़ू बुर्दू शिख्या अने पती पत्नी एक कॉमन सर्विस सेंटर शरू करूद दाहोद ना आदिवासी जिल्ला ना एक नाना गामड़ा मां एक भाई याने एमना पत्नी मैंने मड़या एक मने के साहे मारों एवरेज अठ्थेवीस अज्जार विपेनी आवक छे गामड़ा मां लोकों हवे मारत्याथ सेवा ले छे डिजिट्रल इंडिया नी ताका जिओ भाई सवा लाग से अधिक कॉमन सर्विस सेंटर ग्रामिन स्टोर अब एक कॉमर्स को भी ग्रामिन भारत तक ले जा रहे हैं एक भी जोनों हो व्यवस्थाओनों के भी दे लाब लेवा है मन्याच से जर्व है यहां गुजरात माहतों तो खिडूतों ने विजडी बिल भरवा माटे तकली पड़ती थी यहना पैसा लेवानी जग्याओं आट सो के नौ सो हती मोडो पड़े ले नियम प्रमाणे विजडी कनेक्शन का पाई जाए का पाई जाल फरी कनेक्शन लेवले विजू पजू पेमेंट करू पड़े आपने भारत सरकार ने वक्ते विननती करी अटल जी नी सरकार थी अटल जी मारी वात मानी अन गुजरात मा खेडू तोने विजडी नी तकली भाती मुक्ती मड़ी के ती व्यवस्थाव उप्योग केम करें एव मना एक प्रवग में दिल्ली मा आपज करें आदत्तों जाए नी काका आपणे अमदावादी सिंगल फैर डबल जर्नी वाले उत्ते उपडेली एलले आपने एक रेल्यवे नी पोटानू वाइफाई बहु स्ट्रांग निट्वर्ग छे एलले वक्ते हमारा रेल्यवे ना मित्रों न कैगुँँँँँँँँँच चुटुट नी फालानी वाद्च्छे मैं इमने कहुँ कि भाई रेलिवे ना जे प्लेटफॉर्म छे एना पर वाइफाई मफद किर दो अने आजु बाजुना गामडा ना बालों कोने त्याही ने भढ़ू होए तो आवे वाइफाई मफद मढ़े एना कनेक्टमीटी मढ़ी जाए जे भाचुवे भणुवे भणे तमने आश्यरे थाजे हूं एक वार वर्चुवली के लाग विद्यारतियों साथे बात करतो थो अनेक लोग को कॉंपिटिटिव एक्जामनी तयारी रेल्वे फेर्फॉर पर मफद वाइफाई थी करता था अने पांस था था कोचिंग लाज मा जमानु नहीं खर्चा करवाना नहीं घर छोडवानु नहीं हांच पड़े बाना आहत्तों रूटलों खावां मले अने भ्णमानु रेल्वे नाश प्लेटफॉर्म पर नो उप्योग डिजिटल यानि ताका जीओ दोस्तों पीम स्वामित्व योजना शायद शहर के बहुत कम लोगों का इस पर द्याम गया है पहली बार शहरों की तरह गाउं के घरों का मैपिंग और डिजिटल लीगल डॉक्युमेंट ग्रामिन को देने का काम चल रहा है ड्रॉन गाउं के अंदर जाकर के हर घर का उपर से मैपिंग करता है मैप बनाता है वो कन्विंस होता है उसको सेटिफिकेट मिलता है अब उसके कौड कचरी के सारे जंजट बन यह है डिजिटल इंडिया की ताका कि डिजिटल इंडिया भ्यान ने देश में बड़ी संख्या में रोजगार और स्वरोजगार के आउसर भी बनाये हैं साथियों डिजिटल इंडिया का एक बहुती संवेथन संवेथन से पहलू भी है उसकी उतनी चर्चा शायद बहुत ज्यादा होती नहीं है डिजिटल इंडिया ने खोये हुए अनेक बच्चों को कैसे अपने परिवार तक वापस पहुचाया यह जान करके आपके रदे को छू जाएगा दोस्तों कि अभी मैं और मेरा तो आपसे आग रहे हैं जो यहां डिजिटल का एक्जिविशन लगाया आप जुरूर देखिए आप तो देखिए अपने बच्चों को लेकर के दुबार आईए कैसे दुनिया बदल रही है वहां जाकर के देखो के तो पता चलेगा मुझे महां अभी एक बीटिया से मिलना हुआ है वो बेटी छे साल की थी तो अपने परिवार से बिछुड़ गई रेलबेर प्रेट्फॉर्म पर मा का हाद छुड़ गया वो किसी और ट्रेन में बैठ गई अब उसको आधार के देटा के खाली को मदद मिल गई अब जिस समस्था में गई वहां अधार वाले पहुचे थे अधार काण निकला हुआ तो उसके कारण पता चला किस गाउं की है कहां की है तो खोडिकाना और चौदा मार की उमर हुए उसके मावाब को उसके माता जिवित थी उसको माको उपर्स कर दिया और आज में वह बेटी मिली मैं अपने परिवार में रह रही हूं मेरी मां के पास मेरे मामा के पास रहती है उस बच्ची कहां था कि अपने परिवार के साथ अपनी जिन्दगी जी रही है अपने सपनों को साथार करने लिए अपने गाउं में को पिस्ट पर आपको भी जानकर के अच्छा लगेगा और मेरी जानकरी है कि ऐसे अने थानों से पांसों से अधिक बच्चे इस टेक्नलोजी के मदद से अपने माबाप तक वापिस कहुंचे है जात्यों पीते आज बर्षों में डिजिटाल इंडिया ने देश में जो सामर्त प्रता कि उसने कोरोना वैस्टिक महामारी से मुकाबला करने में भारत कि बहुती है अब दानुरा कर सकते हैं कि अगर डिजिटाल इंडिया भ्याद नहीं होता तो सो साल में आई ये सबसे बड़े संकट के समय देश में हम क्या घर पाते हैं कि हमने देश की करोणों महिला किसानों मद्दूरों उनके बैंक एकाउन पर एक क्लिक करके हज़ानों करोड उपियों के हम पहुचा दिये उनको जीने की कोई तक्रीफ नहीं है कि वन नेशन वन राशनकार की मदद से हमने अपसी करोड चेह अधिर देश वाज़ों को मुक्त राशन सुनिशित किया ये टेखनोली की कहा है हमने दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे एफिशेंट कोवीड वेक्सिनेशन और कोवीड रिलीव प्रोग्रेम जलाए आरोग अब कोवीड ये ऐसे प्लेटवर्ण है कि उसके माज़न से अब तक करीब करीब दोसो करोड वैक्सिन डोज उसका पूरा रेकॉर्ड उपलबता है कौन रह गया कहां रह गया उसकी जानकारी उसके माज़न से प्राफ्त होती है और हम तार्गर के वेक्तिकों वेक्सिनेश प्राइब कर दोनिया कोवीड के द्वारा वेक्सिनेशन का डीटेल रिप्टेर की जानकारी की चर्चा कर रहा है हिंदुस्तान में कुछ लोग उनका कांता इस पास प्रेटक गया इस पर मोदी के पोगुट है अब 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 मुझा भुका अगए अटरके अब है कि अधिया भारत का डिजिटाल फिंटेक सॉनुचन और आज यूग फिंटेक का है इसके विशे में मैं कहूंगा कभी पार्लामेंट के अंदर एक बार चर्चा हुई है वह सुन देख लेना जिसमें देश के वित्तमंत्री जी भाषान कर रहे हैं कि लोगों को पाद मुबाइल फोन नहीं है लोग डिजिटल कैसे करेंगे पथा नहीं क्या-क्या वो बोले है आप सुनो गयों तो आपको असरे होगा बहुत पढ़े लिखे लोगों का यहीं तो हाल होता है फिंटेक यूपी आई याने यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस आज पूरी दुनिया इसको आकरसित हो रही है वर्ल बैंक समेच सबने यह उत्तम से उत्तम प्लेटफॉर्म के रुप में उसकी तराना की है और मैं आपसे कहूँगा कहां प्रदर्शनी में देखने को मिलेगा टिस प्रकार से कि मोबाईल फोन पर पेमेंट होते हैं कैसे पैसे आते हैं जाते हैं सारव ऐसे आपको यहां देखने को मिलेगा और ओर जो प्र onboard हुआ है यह सही माइने में बैदे पीपल अब दे पीपल फोर दे पीपल इसका उत्व से उत्व समाधान है कि इस पर ट्रेक्नोलोजी मैं वह भारत की अपनी है यानि बाइदे पीपल देशवाच्चों ने इसे अपने जीमन का हिस्सा बनाया यानि of the people इसने देशवाचों के लेंदेन को आसान बनाया यानि for the people इसी वर्ष मई के महिने में भारत ने हर मिनिट गर्व करेंगे दोस्ता भारत ने हर मिनिट में एक लाग तीस हजार ते अधिक यूपी आई ट्रांजेक्शन हुए हैं हर सेकंड आउसतन दो हजार दोसो ट्रांजेक्शन कम्प्लिट हुए है प्रतिस सेकंड यानि अभी जो मैं आपसे भाशान कर रहा हूँ जब तक मैं यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस इतने शब्द बोलता हूं इतने समय मैं यूपी आई से साथ हजार ट्रांजेक्शन कम्प्लिट हो चुके हैं मैं जो दो शब्द बोल रहा हूं इतने समय मैं यह काम आज डिजिटल इंडिया के मादम से हो रहा है और साथियों आपको घर्व होगा भारत के कोई कहता है अनपढ़ है ठिकना है फलाना है यह है वो है पता सो बताता है वो देश की ताकत देखिए मेरे देशवाचों की ताकत देखिए दुनिया के समुर्द देश उनके सामने मेरा देश जो डेवलपिंग कंट्रिक के दुनिया में है दुनिया का 40 प्रतीशर डिजिटल लें लें हमारे हिंदुस्तान में होता है दोस्तों कि इसमें भी है भी यूपियाई आज सरल डिजिटल ट्रांजेक्शन का ससक्त माध्यम बन कर उभणा है और सबसे बड़ी बात है आज किसी मोल के भीतर कि बड़े बड़े ब्रांच बेचने वाले के प्राश ट्रांजेक्शन की जो टेक्नोलोजी है वही टेक्नोलोजी आज उसके सामने रेडी पट्री वाड़ा और थेला वाड़ों बैठों आपनों फुटपाइट पर 700-800 रुप्या कमातों हो है ऐसा महनत कस्त मद्दूर के पास भी वही व्यवस्ता है जो बड़े-बड़े मॉल में अमीरों के पास कि वरना वो दिन भी हमने देखें जब बड़ी-बड़ी दुकानों में क्रेडिट और डेबिट काड़ चलते थे और रेडी ठेले वाला साथी ग्राहक के लिए छुटे पैसे की तलास में ही रहता था और अभी तो मैं देख रहा था एक दिन बिहार का कोई प्रेट फॉर्म पर कोई बिच्छा मांग रहा था तो वो डिजिटल पैसे लेता था वो अपना क्युकर क्युकर खोड़ बताता था अब देखिए भाई दूनों हर एक किसे पास अमीर हो या गरीब हो गाउं का हो या शहर हो हर एक के पास समान शक्ति है यही डिजिटल इंडिया की ताकत है इसलिए आज दुनिया के विख्षित देशों या फिर वो देश जो इस प्रकार की टेक्नोलोजी में इंवेस्टमें नहीं कर सकते उनके लिए यूपी आई जैसे भारत के डिजिटल प्रोडेक्ट आज आकर्षन का केंद्र है हमारे डिजिटल सालुशन में स्केल भी है यह सिक्योर भी है और डेमोक्रेटिक वैल्यूज भी है हमारा जो गिफ्ट सिटी का काम है ना मेरे शब्द लिक्ये रखे दोस्तों और मेरा दोजार पांच या छे का भार्षन है वो भी सुन लीजिए उस समय जो मैंने कहा था कि गिफ्ट सिटी में क्या क्या होने वाला है आज वो धरती पर उतर होता हुआ दिखाई दे रहा है और आने वाले दिनों में फिंटेक केस दुनिया में डेटा security की विशह में finance की दुनिया में गिफ्ट सिटी एक बहुत बड़ी ताकत बंद करके वर रहा है यह सिर्फ गुजरात नहीं पुरे हिंदुस्तान की आन बान शान बन रहा है साथ योट डिजिटल इंडिया भविश्य में भी भारत की नई अर्थे ववस्ता का ठोस आधार बने इंदस्ट्री 4.0 में भारत को अग्रणी रखे इसके लिए भी आज अनेक प्रकार के इनिशेटिव लिए जा रहे हैं प्रयास किये जा रहे हैं आज AI, Blockchain, AR, VR, 3D Printing, Drones, Robotics, Green Energy ऐसे अनेक न्यू एज इंडिस्ट्रीज के लिए 100 से अधिक स्किल्ड डेवलप्मेंट के कोर्स इचलाए जा रहे हैं देश भर में हमारा प्रयास है कि विभिन संस्ताओं के साथ मिलकर आने वाले चार-पांच सालों में 14-15 लाख जुवाओं को फ्यूचर स्किल्स के लिए रिस्किल और अप्स्किल किया जाए उद्धिशा में हमारा प्रयास है इंडिस्टी 4.0 के लिए जरूरी स्किल्स तयार करने के लिए आज स्कूल के स्तर पर भी फोकस हैं करीब दस हजार अट्रल टिंकरिंग लेफ में आज 75 लाख से अधिक छात्र चाता हैं कि इनोवेटिव आइडियाद पर काम कर रहे हैं आधुनिक टेक्नोलोजी से रुबरू हो रहे हैं अभी मैं यहां प्रदर्शनी देखने गया था मेरे मन को इतना आनंद हुआ कि दूर सुदूर कोई ओडिस्या की बेटी है कोई कोई त्रिपूरा की बेटी है कोई उत्तर प्रदेश के कोई इंट्रियर गाउं की बेटी है वो अपनी प्रोड़क्ट लेकर क्या आई है 15 साल 16 साल 18 साल की बच्चियां दुनिया की समस्याओं का समाधान लेकर क्या आई है आप जो बच्चियों से बात करोगे तो आपको लगेगा यह मेरे देश की ताकत है दोस्तों अटल ट्रिंकरिंग लैब के करण स्कूल के अंदर यह जो वात्थावर्ण बना है उसी का यह नतीजा है कि बच्चे बड़ी बात लेकर के बड़ी समस्याओं के समाधान लेकर क्या प्रत्मेश करके बच्चा मुझे मिला वो देखने पाता है अब वह चोटी है कि ग्यारा साल का होगा कि मैंने उसको अपना परीजे पुझा वो कहता है मैं तो ब्रांड एंबेसेडर हूँ कि यहने डिजिडिनल इंडिया के एक खेत्र में हम जो इक्विप्मेंट को ले करके काम करें मैं उसका ब्रांड एंबेसेडर हूँ इतने कॉन्फिडन से वह बात कर रहा था यानि यह सामर्थ है जब देखते हैं तो विश्वास और मजबूत हो जाता है यह देश सपने साकार करके रहेगा संकल्प पूरे करके रहेगा कि सांत्यों नई राष्ट्य सिख्षा निती भी कि टेक्सिकलोजी के लिए जरूरी माइंड सेट तैयार करने में महत्मबढ भूमिका निपाने वाली है अटल इंक्यूबेशन सेंटर का एक बहुत बड़ा नेटवर्क देश में तयार किया जा रहा है इसी प्रकार पी-एम ग्रामिन डिजिटल साक्षरता भ्यान यानि पी-एम दिशा देश में डिजिटल ससक्तिक्राण को पूत्षाहित करने का एक भ्यान चला रहा है अभी तक इसके 40,000 से अधिक सेंटर देश भर में बन चुके हैं और पांच करोर से अधिक लोगों को ट्रेनिंग दी जा चुकी है साथियों डिजिटल स्कील्स और डिजिटल इंफ्राटेक्टर के साथ साथ टेक्नलोजी के सेक्टर में युवाओं को जादा से जादा आफसर देने के लिए अनेक बीद दिशाओं में रिफार्म किये जा रहे हैं स्पेस हो मैपिंग हो ड्रोन हो गेमिंग और एनिमेशन हो ऐसे अनेक शेक्टर जो फ्यूचर डिजिटल टेक को विस्तार देने वाले हैं उनको इनोवेशन के लिए खोल दिया गया है इन स्पेस अब इन स्पेस का हेड़क्वाटर अंदाबाद में बना है इन स्पेस और नई ड्रोन पॉलिसी जैसे प्रावधान आने वाले वर्षों में भारत के टैग पोटेंशल को इस दसक में नई उड़ जा देंगे हैं गया आदव यहां इन स्पेस के हड़्क्वाटर के गाण्रण के लिए आया था पिछले दे महिने है कि जो कुछ बच्चों से मेरी बातीर हुई स्कूल के बच्चे थे वे यहाँ मोझे वहां बताया गया है कि हम आज़ादी के अमरित महोच्छभ के निमित स्कूल के बच्चों द्वारा बनाएइamba 75 स्टलाइड आस्मान उत्रिक्ष में छोड़ने वाले है यह यह मेरे देश की स्कूल की सिख्षा में हो रहा है दो साथियों कि आज भारत कि अगले तीन-चार साल में कि इलेक्ट्रोनिक मैनिफेक्टरिंग को कि तीन सो बिलियन डॉलर से भी उपर ले जाने के लक्ष पर काम कर रहा है भारत कि चीप टेकर से से चीप मेकर बनना चाहता है कि सेमी कंडॉक्टर का उत्वादन बढ़ाने के लिए भारत में तेजी से निवेश बढ़ रहा है पी एलाइस किम से भी इसमें मदद मिल रही है यानि मेक इन इंडिया की शक्ति और डिजिटल इंडिया की ताकत की डबल लोज भारत में इंडिस्ट्री 4.0 को नई उचाई पर ले जाने वाली है आज का भारत उस दिशा की तरफ बढ़ रहा है जिसमें नागरिकों को योजनाओं के लाप के लिए दस्तावेजों के लिए सरकार के पास फिजिकल रूप में आने की जरुत नहीं होगी हर गर में पहुचता इंटरनेट और भारत की छेतिरिये भाशाओं की विवितता भारत के डीजिटल इंडिया भ्यान को नई गति देगी डिजिटल इंडिया अभियान ऐसे ही नए नए आयाम खुद में जोड़ता चलेगा डिजिटल स्पेस में ग्लोबल लिडर्शिप को दिशा देगा और मैं आज समय मेरे पास कम था मैं हर यूनीट को नहीं देख पाया लेकिन साय दो दिन भी कम पड़ जाए इतनी सारी चीजे हैं वहां और मैं गुजरात के लोगों से कहूंगा मोका मत छोड़िए आप जुरूर अपने स्कूल कॉलेज के बच्चों को वहां ले जाएए सामान्य मानिवी के जीवन की जरूतों से जुड़ा हुआ इंदुस्तान दिखेगा एक नया विस्वास परदा होगा नए संकल्प घड़े जाएंगे और आशा आकांग्छाओं की पूर्ति का विस्वास लेकर के डिजिटल इंडिया के माध्यम से भी देश बविश्य का भारत आदुनिक भारत सम्रुद्ध और ससक्त भारत उस दिशा में आगे बढ़ने की तैयरी की तरफ तेज गती से बढ़ रहा है इतने कम सबैंबे जो प्राप्त किया है भारत के पास टैलेंट है भारत के नौजवानों का सामर्त है उन्हें अवसर चाहिए और आज देश में एक ऐसी स्थरकार है जो देश की जंता पर भरोसा करती हैं देश के नौजवान पर भरोसा करती हैं और उसको नहें प्रयोग करने के लिए अवसर दे रही हैं और उसी का प्रणाम है कि देश अनेक दिशाओं में अभुद्पुर्व ताकत के साथ आगे बढ़ रहा है इस डिजिटलिया वीक के लिए मैं आपको बहुत शुब कामनाई देता हूं आने वाले दो तीन दिन तो ये साथ प्रदर्शनी चालू रहेगी उसका लाब आप लोग लेंगे फिर से एक बार मैं भारत सरकार के विभाग का भी अभिनदन करता हूं को नोंने इतना बढ़िय कारकम की रतना की मुझे आज मैं सुबह तो कि सुबह तेलंगना था फिर आंद्र चला गया और यहां आपके बीच आने का मुझे मोका मिला और अच्छा लगता है आप सबका उत्सा देखता हूं मंग देखता हूं तो और आनन्द आता है तो इस कारकम को गुजरात में करन करने के लिए भी जंदन करता हूं और देश भर के लाउजमानों के लिए ये प्रेणा बनके रहेगा इसी विश्वास के साथ आप सब को बहुत-बहुत शुक्त कामना है धन्यवार कि आप जो